नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज के इस वीडियो में हम भारत के सभी पक्षी अभ्यारण्य यानी कि bird sanctuary के बारे में बात करेंगे। तो इससे पहले Static GK में हम लोगों ने नेशनल पार्क, टाइगर रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में पढ़ लिया है। तो अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर के आई बटन पर क्लिक करके उन वीडियो को भी आप देख सकते हैं। तो ये हमारा चौथा अध्याय है। इसके बाद में हम लोग Static GK में मूव करेंगे स्पोर्ट GK की तरफ, यानी कि खेल से संबंधित जो भी GK हैं उनको हम लोग तीन से चार वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और अगर वीडियो को और बेहतर बनाने के लिए आपके पास कोई सुझाव है तो वह भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। अगर हम लोग बात करते हैं पक्षी अभ्यारण्य की, तो सिंपली आपको ये याद रखना है कि कोई भी ऐसा स्थान, झील या फिर वन्यजीव अभ्यारण्य जहां पर पक्षियों का संरक्षण किया जाता है उसे हम लोग pakshi vihar के नाम से जानते हैं। यानी कि ये कोई ऐसी स्पेसिफाइड प्लेस नहीं होता है जहां पर भी पक्षियों का संरक्षण किया जाता है, उन सभी स्थानों को हम pakshi vihar या फिर bird sanctuary या फिर पक्षी अभ्यारण्य के रूप में जानते हैं। तो चलिए अब हम लोग स्टेट वाइज देखते हैं कि किस राज्य में कौन-कौन से pakshi vihar हैं। सबसे पहले बात करेंगे उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश में कई सारे हैं। शुरुआत करते हैं पश्चिम से। यहाँ पर आपको एक पक्षी अभ्यारण्य मिलेगा जिसका नाम है सुर सरोवर। क्या नाम है? सुर सरोवर पक्षी अभ्यारण्य। उसके बाद में थोड़ा सा इसके आप ईस्ट चलेंगे तो यहाँ पर आपका है पटना pakshi vihar। क्या नाम है? पटना pakshi vihar। और आपको ध्यान रखना है कि पटना वैसे बिहार की राजधानी भी है, तो ये जो पटना pakshi vihar है ये आपको बिहार में नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश राज्य में मिलेगा। इसके बाद में अगला हमारा है समान pakshi vihar, या कहीं-कहीं इसे समन pakshi vihar के नाम से भी लिखा जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट है सैंडी pakshi vihar। क्या नाम है? सैंडी pakshi vihar। सैंडी के बाद में थोड़ा सा और ईस्ट आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा नवाबगंज pakshi vihar। कौन सा? नवाबगंज pakshi vihar। इसके बाद में इसके थोड़ा सा ईस्ट आएंगे तो आपको मिलेगा समसपुर pakshi vihar। समसपुर के बाद में थोड़ा सा और ईस्ट में आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा पार्वती अर्गा pakshi vihar। तो ये हमारे बगल में ही है। और उसके बाद में आता है अगला जो कि है बखिरा pakshi vihar। तो ये सारे जो pakshi vihar हैं ये आपको मिलेंगे उत्तर प्रदेश में। और भारत में कई सारी ऐसे pakshi vihar हैं जो कि रामसर साइट में भी शामिल हैं। तो जब हम लोग रामसर साइट को डिस्कस करेंगे तो उसमें हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से pakshi vihar ऐसे हैं जिनको वेटलैंड का दर्जा दिया गया है। जैसे अभी आपको पता होगा पार्वती अर्गा को मिला है, समसपुर को मिला है, तो ये सारे नए हमारे वेटलैंड्स हैं। तो ये आपके हो गए उत्तर प्रदेश के सुर सरोवर, समान, पटना, सैंडी, समसपुर, पार्वती अर्गा, बखिरा और नवाबगंज।
इसके बाद में अगला राज्य है तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में भी आपको कई सारे पक्षी अभ्यारण्य मिलेंगे। नाम थोड़े से अटपटे हैं लेकिन आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला आपका pakshi vihar है जिसका नाम है वेदांथंगल bird sanctuary. क्या नाम है? वेदांथंगल bird sanctuary. इसके बाद में अगला है जिसका नाम है कारीकली bird sanctuary. इसके बाद में थोड़ा सा आप और साउथ आएंगे तो यहाँ पर है वडबुर bird sanctuary. इसके बाद में इसके थोड़ा सा और साउथ आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा पॉइंट कैलीमेर bird sanctuary. उसके बाद में थोड़ा सा और साउथ की तरफ आएंगे तो यहाँ पे है बेटांगुड़ी bird sanctuary. उसके बाद में थोड़ा सा और साउथ आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा चित्रांगुड़ी और कांजीकुलम bird sanctuary. इसके बाद में अगला आपका है तिरुपति मार्थ मार्थुर bird sanctuary. क्या नाम है? तिरुपति मार्थुर bird sanctuary. और उसके बाद में यहाँ पर आपको मिलेगा एरियाकुलम bird sanctuary और यहीं पर आपको एक और मिलेगा जिसका नाम है कुंथानकुलम bird sanctuary. तो नामों से आप इसको अगर परीक्षाओं में पूछा जाता है तो वहाँ से अनुमान लगा सकते हैं। जैसे कि इस प्रकार के नाम आपको साउथ के ही स्थानों पर मिलेंगे। तो एक बार आइए रिवाइज कर लेते हैं। तमिलनाडु में वेदांथंगल, कारीकली, वडवुर, पॉइंट कैलीमेर, बेटांगुड़ी, चित्रांगुड़ी और कांजीकुलम। इसके अलावा तिरुपति, मार्थुर, एरियाकुलम और आपका है कुंथानकुलम। अब चलते हैं मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश राज्य में जो पहला bird sanctuary है इसका नाम है घाटी गांव। कौन सा? घाटी गांव bird sanctuary. इसके बाद में अगला है करेरा बस्टर्ड bird sanctuary. उसके बाद में थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा सैलाना खरमोर लेसर फ्लोरिकन bird sanctuary. यहाँ पर जो फ्लोरिकन पक्षी होती है उसमें एक होती है लेसर फ्लोरिकन, तो उसका संरक्षण यहाँ पर किया जाता है। और इसी के नाम पर एक और है जिसका नाम है Sardarpur Kharmore lesser florican bird sanctuary. तो मध्य प्रदेश में चार हैं, करेरा बस्टर्ड, घाटी गांव, सैलाना खरमोर और फिर आपका है सरदारपुर खरमोर। अब चलते हैं पश्चिम बंगाल में, तो यहाँ पर आपको दो मिलेंगी। पहला है कुलिक pakshi vihar और दूसरा आपका है यहाँ पर चिंतामणिकर pakshi vihar. तो कौन कौन से? कुलिक pakshi vihar और चिंतामणिकर pakshi vihar, ये है पश्चिम बंगाल में। अब चलते हैं राजस्थान में। तो राजस्थान में एक आपको मरुस्थल क्षेत्र में मिलेगा और इसका नाम ही है मरुस्थल bird sanctuary या फिर इसे आप डिजर्ट bird sanctuary के नाम से भी कह सकते हैं। उसके बाद में अगला आपको मिलेगा जिसका नाम है भरतपुर या फिर केवलादेव। तो ध्यान रखिएगा भरतपुर और केवलादेव, इसके अलावा मरुस्थल ये आपको मिलेगा राजस्थान में।
अगला हमारा राज्य है सिक्किम। तो सिक्किम में आपको सिर्फ एक मिलेगा और इसका नाम है किताम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। मैंने आपको बताया था कि बहुत सारी ऐसी हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, यानी कि वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, जिन्हें pakshi vihar का दर्जा दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर पक्षियों का संरक्षण भी किया जाता है। तो किताम वर्ल्ड लाइफ सेंचुरी पूछा जाए या किताम pakshi vihar पूछा जाए तो दोनों आपको मिलेगा सिक्किम में। अब चलते हैं महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में भी कई सारे हैं, जैसे कि एक आपका है नंदूर मधमेश्वर bird sanctuary, और आपको इसका नाम सुनकर के याद आया होगा, इस वर्ष जो 10 नए रामसर साइट बने हैं उनमें से एक है नंदूर मधमेश्वर, तो ये है महाराष्ट्र में, तो ये एक pakshi vihar है। उसके बाद में महाराष्ट्र में आपको मिलेगा जायकवाड़ी pakshi vihar। जायकवाड़ी के अलावा यहाँ पर नायगांव मोर pakshi vihar है, यहाँ पर मोर का संरक्षण किया जाता है। फिर थोड़ा सा और आगे चलेंगे तो जवाहरलाल नेहरू गोदावन pakshi vihar, यानी कि Jawaharlal Nehru great Indian bustard bird sanctuary, ये इसका पूरा नाम है। तो ये भी आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। इसके बाद में आपको मिलेगा मयानी pakshi vihar, और मयानी के अलावा आपको यहाँ पर एक और मिलेगा जिसका नाम है करनाला pakshi vihar। तो महाराष्ट्र में आपको कुल मिलाकर के छः मिलेंगे। पहला आपका है नंदूर मधमेश्वर, दूसरा आपका है जायकवाड़ी, तीसरा है नायगांव मोर, चौथा है जवाहरलाल नेहरू और पांचवा है मयानी। तो ये आपके सारे हैं महाराष्ट्र में। इसके बाद में अब चलते हैं हम केरल राज्य में। तो केरल राज्य में भी आपको कई सारे मिलेंगे। शुरुआत करते हैं नॉर्थ से। तो यहाँ पर है कदलुंडी pakshi vihar। क्या नाम है? कदलुंडी pakshi vihar। उसके बाद में थोड़ा सा और हम साउथ आएंगे तो यहाँ पे है चुलान नूर मोर pakshi vihar, यहाँ पर भी मोर का संरक्षण किया जाता है। उसके बाद में थोड़ा सा और आएंगे तो यहाँ पर है मंगलवनम pakshi vihar। थोड़ा सा और आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक मिलेगा जिसका नाम है थाटेकड सलीम अली pakshi vihar। अब एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, सलीम अली के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि इन्हें काफ़ी ज़्यादा रिसर्च इन्होंने किया था पक्षी विज्ञान के क्षेत्र में, और इनके नाम पर कई सारे pakshi vihar आपको मिलेंगे। लेकिन अगर आपसे परीक्षा में सीधे सलीम अली पूछा जाता है कि सलीम अली pakshi vihar कहाँ पर है, तो उसका उत्तर होगा goa। लेकिन जैसे कि थाडेकड़ सलीम अली pakshi vihar पूछा जाता है तो ये आपको मिलेगा केरल में। इसके बाद में थोड़ा सा आप और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा कुमारकोम pakshi vihar। तो केरल में आपके पांच हैं, कदलुंडी pakshi vihar, चुल्लानूर मोर pakshi vihar, थाटेकड सलीम अली pakshi vihar और कुमारकोम pakshi vihar। इसके अलावा है मंगलवनम। तो ये सारे हैं केरल में। इसके बाद अब हम लोग चलते हैं कर्नाटक में। तो कर्नाटक में भी कई सारे हैं, जैसे कि ऊपर आपको मिलेगा घाट प्रभा pakshi vihar, और ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है तो ध्यान रखिएगा, घाट प्रभा pakshi vihar आपको मिलेगा कर्नाटक में। इसके बाद में अगला आपका है बांकापुर मोर संरक्षण रिजर्व। तो यहाँ पर भी मोरों का संरक्षण किया जाता है और ये भी है कर्नाटक में।
इसके बाद में गुदवी pakshi vihar, तो ये भी आपको मिलेगा कर्नाटक में। इसके बाद में कर्नाटक में ही है कोकरे बेल्लूर सामुदायिक रिजर्व, यानी कि कोकरे बेल्लूर कम्युनिटी रिजर्व, ये भी आपको मिलेगा कर्नाटक में। इसके बाद में आप और थोड़ा सा साउथ आएंगे तो यहाँ पे है आदि चानुनागिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यह भी एक वन्यजीव अभ्यारण्य है जिसे pakshi vihar का दर्जा मिला हुआ है। और एक आपको यहाँ पर और मिलेगा जिसका नाम है रंगना थिट्टू pakshi vihar। क्या नाम है? रंगना थिट्टू pakshi vihar। तो ये सारे आपके हो गए कर्नाटक में, घाट प्रभा, बांकापुर, कोकरे बेल्लूर, आदि चानुनागिरी, रंगना थिट्टू और इसके अलावा गुदवी। अब चलते हैं गुजरात में। तो गुजरात में सबसे पहले आपको ध्यान रखना है नलिया ग्रासलैंड या नाला बस्टर्ड pakshi vihar, तो ये है गुजरात में। उसके बाद में दूसरा है कच्छ रेगिस्तान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, यानी कि यह एक वन्यजीव अभ्यारण्य है जहां पे पक्षियों का संरक्षण किया जाता है। इसके बाद में आप थोड़ा सा और साउथ आएंगे तो यहाँ पे है खिजड़िया झील pakshi vihar। थोड़ा सा और साउथ आएंगे तो यहाँ पे है पोरबंदर pakshi vihar। उसके बाद में आपको मिलेगा थोल झील pakshi vihar और एक आपका है जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है, इसे कहते हैं नल सरोवर pakshi vihar। तो गुजरात में आपको छः मिलेंगे, कच्छ रेगिस्तान, खिजड़िया झील, पोरबंदर, थोल झील, नरिया ग्रासलैंड या लाला बस्टर्ड pakshi vihar और उसके अलावा है नल सरोवर। अब चलते हैं उड़ीसा में। उड़ीसा में सिर्फ एक है और इसका नाम है नलबाण pakshi vihar। क्या नाम है? नलबाण pakshi vihar, यह है उड़ीसा में। आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश में भी कई सारे हैं, जैसे कि एक है कोल्लेरू या फिर अतापका pakshi vihar। तो कोल्लेरू झील के बारे में आपने पढ़ा होगा, तो कोल्लेरू झील pakshi vihar या फिर अतापका pakshi vihar ये आपको मिलेगा आंध्र प्रदेश में। उसके बाद में है उप्पलापाड़ू pakshi vihar। क्या नाम है? उप्पलापाड़ू pakshi vihar। फिर थोड़ा सा दक्षिण में आएंगे, यहाँ पे है श्रीलंका मल्लेश्वर pakshi vihar, तो यह एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। उसके बाद में यहाँ पर है नीला पट्टू pakshi vihar, ये भी परीक्षाओं में काफ़ी पूछा जाता है। उसके बाद में एक आपको और मिलेगा रोला पड्डू गोदावन pakshi vihar। तो ये सारे आपके हैं आंध्र प्रदेश में, कोल्लेरू या फिर Atapaka, Uppalapadu bird sanctuary, Sri Lanka Malleswar wild life sanctuary, Nelapattu bird sanctuary और रोला पड्डू गोदावन। यहाँ पर भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का संरक्षण किया जाता है। अब चलते हैं हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश में सबसे ऊपर आपको मिलेगा पोंग बांध pakshi vihar। क्या नाम है? पोंग बांध pakshi vihar। उसके बाद में कैस pakshi vihar और एक आपका है बंदली pakshi vihar। तो हिमाचल प्रदेश में तीन हैं, पोंग बांध, कैस pakshi vihar और आपका है बंदली pakshi vihar। अब चलते हैं हरियाणा में। तो हरियाणा में आपको मिलेगा सुल्तानपुर pakshi vihar, जो कि एक राष्ट्रीय पार्क भी है, और भिंडवास pakshi vihar। तो दो आपको मिलेंगे हरियाणा में।
हरियाणा के बाद बात करते हैं तेलंगाना की। तो तेलंगाना में मंजीरा pakshi vihar केवल एक है। तेलंगाना में कौन सा है? मंजीरा pakshi vihar, तो ये आपका है तेलंगाना में। उसके बाद में असम की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको दो मिलेंगे। एक तो आपका है बोरदोईबॉम बिलमुख pakshi vihar. क्या नाम है? बोरदोईबॉम बिलमुख pakshi vihar. देखिए यहाँ पर नाम थोड़े से टफ हैं, इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि यह वीडियो आप दो से तीन बार या चार बार कम से कम देखें और उसके बाद में जो इसकी क्विज होगी उसे भी जाकर के ऐप पर एक से दो बार अटेम्प्ट करें, तभी आप इनको अच्छे से याद रख सकते हैं। असम में एक आपको और मिलेगा जिसका नाम है पाणी दिहिंग pakshi vihar. तो असम में दो हैं, एक है बोरदोईबाम बिलमुख और एक है पाणी दिहिंग। अब बात करते हैं बिहार और झारखंड की। तो बिहार में आपको दो मिलेंगे, एक तो आपका यहाँ पर है सरैया मैन pakshi vihar, एक यहाँ पर तीन है बिहार में दरअसल, एक सरैया मैन pakshi vihar है, कुशेश्वर स्थान pakshi vihar है और एक आपका मिलेगा यहाँ पर बिहार के पूर्व में जिसका नाम है बरेली झील सलीम अली pakshi vihar. तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि सलीम अली का नाम कई सारे pakshi vihar में आपको देखने को मिलेगा। तो बिहार में तीन, सरैया मैन, कुशेश्वर आस्थान pakshi vihar और एक है बरेली झील सलीम अली pakshi vihar. और बात करते हैं झारखंड की, तो यहाँ पर जैसे राष्ट्रीय पार्क और टाइगर रिजर्व एक एक है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर एक ही आपको pakshi vihar मिलेगा जिसका नाम है उधुआ झील pakshi vihar. और झारखंड के बारे में मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो टाइगर रिजर्व है और जो नेशनल पार्क वे मात्र एक एक हैं, तो वे दोनों कौन कौन से हैं वो आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलते हैं नागालैंड में। तो नागालैंड में आपको एक मिलेगा जिसका नाम है खुनोमा नेचर संरक्षण व ट्रोगोपॉन bird sanctuary. तो यहाँ पर ट्रोगोपॉन नाम की जो पक्षी है उसका संरक्षण किया जाता है और ये आपको मिलेगा नागालैंड में। कुछ अन्य हैं, आइए इनको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। एक तो आपको मिलेगा दिल्ली में जिसे हम लोग कहते हैं ओखला pakshi vihar. क्या नाम है? ओखला pakshi vihar, ये आपको मिलेगा दिल्ली में। गोवा के बारे में मैंने आपको बताया ही, इसका नाम है सलीम अली bird sanctuary. तो यहाँ पर इसे चिराओ द्वीप bird sanctuary भी कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, चिराओ द्वीप या फिर सलीम अली bird sanctuary ये आपको मिलेगा गोवा में। और एक आपको मिलेगा लक्षद्वीप में, इसका नाम है पिट्टी। क्या नाम है? पिट्टी pakshi vihar, जो कि आपको मिलेगा लक्षद्वीप में। तो ये रहा हमारा सारे bird sanctuary. अब आइए कुछ प्रश्नों के उत्तर देख लेते हैं, यानी कि इससे जुड़े हुए जो प्रश्न हैं उनको भी यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे बखिरा पक्षी अभ्यारण्य की। तो यह किस राज्य में स्थित है? तो अगर आपको याद हो तो ये आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश में। मैंने आपको बताया था कि उत्तर प्रदेश में कई सारे हैं, उनमें से एक है बखिरा। उसके बाद में है इनमें से कौन सा pakshi vihar उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? तो पटना भी है, नवाबगंज भी है, समसपुर भी है और नंदूर मदमेश्वर के बारे में मैंने आपको बताया कि ये आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
इनमें से कौन सा pakshi vihar कर्नाटक में स्थित नहीं है? तो कर्नाटक में आपको सारे मिलेंगे, लेकिन जो आपका मयानी है ये आपको कर्नाटक में नहीं मिलेगा। चिंतामोनी कर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको मिल जाएगा पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में स्थित है चिंतामोनी कर pakshi vihar. अगला है थट्टेकड़ पक्षी अभ्यारण्य। तो थट्टेकड़ पक्षी अभ्यारण्य आपको मिलेगा केरल राज्य में। कहाँ पर? केरल राज्य में ये स्थित है। उसके बाद में है सुचिंद्रम थेरूर pakshi vihar. तो सुचिंद्रम थेरूर pakshi vihar ये स्थित है तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु में स्थित है सुचिंद्रम थेरूर pakshi vihar. अगला है लेंगतेंग pakshi vihar किस राज्य में स्थित है? तो ये आपको मिलेगा मिजोरम में। कहाँ पर? मिजोरम में आपको मिलेगा। ये मैंने आपको मैप में नहीं बताया था, तो ध्यान रखिएगा मिजोरम में है लेंगतेंग pakshi vihar. उसके बाद में है Jawaharlal Nehru great Indian bustard pakshi vihar. तो ये आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। किस राज्य में है? महाराष्ट्र में है Jawaharlal Nehru great Indian bustard pakshi vihar. उसके बाद में है गमगुल पक्षी अभ्यारण्य। तो गमगुल पक्षी अभ्यारण्य ये आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में ये स्थित है। उसके बाद में है भिंडवास पक्षी अभ्यारण्य। तो भिंडवास या सुल्तानपुर ये दोनों आपको मिलेंगे हरियाणा में। उसके बाद में है नल सरोवर pakshi vihar. तो नल सरोवर मैंने आपको बताया ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है, कई बार पूछा भी जा चुका है, तो ये आपको मिलेगा गुजरात में। इसके बाद में है कि इनमें से कौन सा pakshi vihar गुजरात में स्थित नहीं है? तो गुजरात में आपको गागा मिलेगा, कच्छ मिलेगा, पोरबंदर मिलेगा, लेकिन अत्तीबेरी pakshi vihar आपको गुजरात में नहीं मिलेगा। अत्तीबेरी pakshi vihar किस राज्य में स्थित है? तो अत्तीबेरी जो है ये आपको मिलेगा कर्नाटक में। कहाँ पर? कर्नाटक राज्य में स्थित है अत्तीबेरी pakshi vihar. उसके बाद में है नजफगढ़ ड्रेन pakshi vihar. तो ये जो नजफगढ़ ड्रेन है ये आपको मिलेगा दिल्ली में। कहाँ पर? तो दिल्ली में ओखला भी है और नजफगढ़ ड्रेन pakshi vihar भी है दिल्ली में। बेथांगल pakshi vihar किस राज्य में स्थित है? तो बेथांगल pakshi vihar ये आपको मिलेगा तमिलनाडु में। अगला है सरैया मैन pakshi vihar किस राज्य में स्थित है? तो सरैया मैन आपको मिलेगा बिहार में। कहाँ पर? बिहार राज्य में स्थित है सरैया मैन pakshi vihar. इसके बाद में है अतापका pakshi vihar. तो अतापका या कोल्लेरू मैंने आपको बताया ये मिलेगा आंध्र प्रदेश में। इसके बाद में है सलीम अली pakshi vihar. तो सलीम अली pakshi vihar ये आपको मिल जाएगा गोवा में। इसके बाद में है पिट्टी pakshi vihar किस राज्य में स्थित है? तो पिट्टी pakshi vihar आपको मिलेगा लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश में। और आखिरी है कि इनमें से कौन सा pakshi vihar आंध्र प्रदेश में स्थित नहीं है? तो आंध्र प्रदेश में आपको नेलापट्टू मिलेगा, पुलिकट मिलेगा, उप्पला पाड़ू भी मिलेगा, लेकिन जो सलीम अली चिराओ द्वीप pakshi vihar है ये है गोवा में। तो इस प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट होगा। तो I hope video आपको पसंद आया होगा।
अगला यानी कि जो Static GK का पार्ट फाइव होगा उसमें हम लोग खेल और उससे संबंधित खिलाड़ियों के नाम और वे किस राज्य के हैं या फिर वे किस देश से हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो यह टॉपिक काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है क्योंकि खिलाड़ियों के नाम अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो हम लोग उसी के बारे में अगले Video में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।